jagdish mandir में पाटोत्सव की धूम, वैशाखी पूर्णिमा पर चढ़ी ध्वजा। विश्व प्रसिद्ध jagdish mandir में भगवान श्री जगन्नाथ स्वामी का तीन सौ इकहत्तरवां पाटोत्सव बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। इसी क्रम में आज वैशाखी पूर्णिमा पर मंदिर की ध्वजा बदली गई, जिसको ध्वजा महोत्सव के नाम से भी जाना जाता है। मंदिर के पुजारी हेमेंद्र ने बताया कि यह आयोजन तीन सौ इकहत्तर वर्ष से लगातार मनाया जा रहा है, परंतु इस वर्ष इस समारोह को भव्यता देने के लिए साथ में विष्णु महायज्ञ का भी आयोजन किया गया। सात दिवसीय विष्णु महायज्ञ पर शुक्रवार दिन में पूर्णाहुति होगी। गुरुवार संध्या में भजन संध्या का भी आयोजन किया गया है, जिसमें हजारों की संख्या में लोगों ने अपनी उपस्थिति दर्ज करवाई। शुक्रवार सवेरे ध्वजा उत्सव के बाद विष्णु महायज्ञ की पूर्णाहुति के बाद विशाल भंडारे का भी आयोजन किया गया। भंडारे में लगभग पचास हजार लोगों के भजन प्रसाद की व्यवस्था पुजारी परिषद द्वारा की गई। मंदिर के पुजारी गजेंद्र ने बताया कि jagdish mandir का निर्माण तीन सौ इकहत्तर साल पहले महाराणा प्रताप के प्रपौत्र महाराणा जगत सिंह जी प्रथम द्वारा रखी गई थी। महाराणा जगत सिंह जी को एक संत के द्वारा आशीर्वाद था कि वे प्रतिरोज पुरी स्थित जगन्नाथ स्वामी के दर्शन करेंगे, परंतु किन्हीं कारणवश एक दिन यह नियम टूट गया और उसी संत के कहने पर जगत सिंह जी ने इस मंदिर का निर्माण करवाया। मंदिर की प्रतिमा स्वयंभू है तथा मेवाड़ वासियों के आस्था का केंद्र भी है।
जतकं जल्परालानं जन्मूर्धं च सदक्षिणा तदग्निर्विश्वकर्मणा स्वदेवे गुणो दधात।
जी भैया।
बोल जगन्नाथ स्वामी की जय।
हाँ, स्वामी की जय। बहुत हर्ष की बात है, एक बहुत बड़ा आयोजन, बहुत बड़ा महोत्सव, बहुत बड़ा एक भव्य उत्सव ठाकुर जी के दरबार में श्री जगन्नाथ एक एक हजार आठ श्री जगन्नाथ स्वामी जी के दरबार के अंदर आ, मनाया जा रहा है। बरसों बाद इस मंदिर परिसर के अंदर विष्णु महायज्ञ का आयोजन किया गया है पुजारी परिषद द्वारा। तो सात दिवसीय विष्णु महायज्ञ आज अपने अंतिम चरण पे है। आज इस महायज्ञ की पूर्णाहुति की जाएगी और साथ ही आज भव्य पाठ उत्सव मनाया जाएगा। ये विष्णु महायज्ञ इसी उद्देश्य के साथ किया गया था कि मंदिर में आने वाले सभी भक्त इसका लाभ लें। कोई भी भक्त जो चाहता था वो इस, इस भव्य यज्ञ रथ के यज्ञ के अंदर बैठ के उन्होंने आहुतियां दी है, जो बिल्कुल निःशुल्क था पुजारी परिषद की तरफ से। और ये पाठोत्सव का एक बहुत अहम अहम और महत्वपूर्ण हिस्सा था।
जो सात दिन का ये विष्णु महायज्ञ था और उसी घड़ी के अंदर कल jagdish mandir के बाहर जगदीश चौक के अंदर बहुत ही भव्य भजन संध्या रखी गई थी, जिसके अंदर बहुत प्रमुख कलाकार आए, तो रात को तीन बजे तक चली और हजारों भक्तों ने उस भजन संध्या के अंदर आकर आनंद लिया। और आज सवेरे नौ बजे ठाकुर जी के ध्वजा उत्सव किया गया, जिसके अंदर ठाकुर जी के ध्वजा परिवर्तन की गई और आज शाम को पाँच बजे पूर्णाहुति की जाएगी इस महायज्ञ की और पाटोत्सव का आनंद लिया जाएगा भक्तों द्वारा।
गजेंद्र पुजारी jagdish mandir. jagdish mandir जो मेवाड़ का सबसे प्रसिद्ध मंदिर है और आज इस मंदिर में तीन सौ इकहत्तरवां पाटोत्सव मनाया जा रहा है। इस मंदिर का निर्माण महाराणा प्रताप के परपुत्र महाराणा जग, जगत सिंह जी प्रथम ने उन्नीस सौ बावन में बनवाया था, करवाया था और आज ठाकुर जी का विराजमान हुए तीन सौ इकहत्तर साल हो गए हैं। बीच में तो भगवान विष्णु है, विष्णु भगवान जगत सिंह जी जो थे वो परम भक्त थे यहाँ के जगन्नाथ स्वामी के। एक संत के द्वारा उनको सिद्धि प्राप्ति और डेली यहीं रहते थे, उनका जो शरीर यहीं रहता था और वो उनकी जो आत्मा होती थी डेली जगन्नाथपुरी दर्शन करने जाते थे और परम भक्त थे। एक बार जब वो दर्शन, उसके बाद ही अन्न जल सब ग्रहण करते थे। जब एक बार वो दर्शन करने गए थे तब पाट वहाँ रथ यात्रा में जैसे पंद्रह दिन तक पट बंद रहते हैं तो पट वहाँ बंद हो गए थे। तो जगत सिंह जी ने सब अन्न जल त्याग दिया था और तब कि जब तक ठाकुर जी आपके दर्शन नहीं होंगे मैं अन्न जल ग्रहण नहीं करूंगा। तब ठाकुर जी ने उनको स्वप्न में दर्शन दिए। उन्होंने बोला कि मीरा के वचन के अनुसार ही मुझे मेवाड़ में मेवाड़ में आना ही है, तो तो आप मेरा वहाँ मंदिर बनाओ। जगत सिंह ने यहाँ मंदिर बनवाया। उसके बाद ठाकुर जी की प्रतिमा भी एक पहाड़ी में से निकली हुई है, स्वयंभू प्रतिमा। जब ठाकुर जी की प्राण प्रतिष्ठा का समय आया था तब जगत सिंह जी के मन में हुआ मैं कैसे मान लूं कि आप यहाँ आ गए हैं। तब ठाकुर जी ने स्वप्न में दर्शन दिए। जगत सिंह जी ने वहाँ चार कड़े जो ठाकुर जी के चढ़ाए थे जगन्नाथ उड़ीसा में।
जगन्नाथपुरी उड़ीसा में।
तब ठाकुर जी ने बोला जब वो प्राण प्रतिष्ठा के समय चारों ही कड़े हाथ मेरे हाथ में आ जाए तो समझ लेना मेरा पदार्पण यहाँ हो गया है, आपको वहाँ आने की जरूरत नहीं है। तब मूर्ति प्रतिष्ठा के समय चारों ही कड़े ठाकुर जी के हाथों में आ गए थे और तब जगत सिंह जी ने मान लिया कि ठाकुर जी का पदार्पण यहाँ हो गया है। उसी के उपलक्ष्य में आज तीन सौ इकहत्तरवां पाटोत्सव यहाँ मनाया जा रहा है और भव्य तरीके से मनाया जा रहा है। इसी के उपलक्ष्य में आज भव्य महाप्रसादी रखी गई है सिटी पैलेस रोड पर और भक्त जो से सबसे निवेदन है कि अधिक से अधिक संख्या में पधारें और प्रसादी का आनंद लें। जिस तरह आपने हवन में आहुतियां दी है, हवन में बैठे हैं, उसी तरह प्रसादी में पूरा आनंद लेवें। जय जगदीश।